हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम समझते हैं मोनोसेकेराइड के अंदर जो हेक्सोज शर्करा होती है, जो कि होगी ग्लूकोज और दूसरा फ्रक्टोज। तो आज हम बेसिकली ग्लूकोज के बारे में पढ़ते हैं, ग्लूकोज को बनाने की विधियाँ, साथ में इसकी संरचना। संरचना में दो संरचना आएगी, एक चक्रीय संरचना आएगी और दूसरी आएगी हावर्थ संरचना। तो ग्लूकोज के बारे में पूरा डिस्कस करते हैं हम लोग, तो देखिए वीडियो को एंड तक। चलिए अपन स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम पढ़ लेंगे फ्रक्टोज को, ठीक है। तो मोनोसेकेराइड के अंदर मोनोसेकेराइड क्या होता है दोस्तों? तो मोनोसेकेराइड मतलब होता है जिनका जल अपघटन ज़्यादा नहीं कर सकते हम लोग, मतलब ऐसी छोटी इकाइयाँ होती है कार्बोहाइड्रेट की जिसको ज़्यादा हम जल अपघटित नहीं कर सकते हैं, ज़्यादा इसको तोड़ नहीं सकते हैं। तो ऐसी इकाइयों को हम क्या कहते हैं? मोनोसेकेराइड कहते हैं। और मोनोसेकेराइड के अंदर हम लोग पढ़ेंगे हेक्सोज शर्करा, जो कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज। अब इसको हेक्सोज शर्करा क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें कार्बन की संख्या होती है छः होती है, ठीक है, दोनों के अंदर। देखिए अब पहला हम पढ़ते हैं ग्लूकोज। ग्लूकोज की अपन बात करेंगे दोस्तों तो प्रकृति में मुक्त अथवा संयुक्त अवस्था में पाया जाता है। प्रकृति के अंदर या तो ये मुक्त अवस्था में पाए जाएंगे या फिर ये संयुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। साथ में दोस्तों मीठे फल जो होंगे उसके अंदर ग्लूकोज हमको देखने को मिलता है, जैसे पके हुए अंगूर हो गया, शहद हो गया, उसमें पाया जाता है प्रकृति के अंदर। ओके, आगे हम समझते हैं ग्लूकोज को बनाने की विधियाँ, प्रिपरेशन मेथड ऑफ ग्लूकोज। देखिए पहले इसमें विधि हो जाएगी या फिर हम कह सकते हैं सुक्रोज से हम लोग क्या बनाएंगे, ग्लूकोज बनाएंगे। तो दोस्तों सुक्रोज का फॉर्मूला क्या होता है, C twelve H twenty two O eleventh. इसका हम जल अपघटन करेंगे किसी अम्ल की उपस्थिति में, या अम्ल के फॉर्म में हम ले सकते हैं तनु एच सी एल या तनु H two S O four. तो इसकी उपस्थिति में हम जल अपघटन करेंगे सुक्रोज का, तो सुक्रोज होता है वो दो इकाइयों में डिवाइड हो जाता है, एक होगा ग्लूकोज और दूसरा होता है फ्रक्टोज। तो दोस्तों ग्लूकोज का सूत्र C six H twelve O six, carbon छः, हाइड्रोजन बारह, ऑक्सीजन छः। फ्रक्टोज का भी सेम हो जाएगा सूत्र, तो यहाँ पर फ्रक्टोज भी बनता है और ग्लूकोज भी बनता है। तो दोस्तों इसमें आपको फ्रक्टोज बनाना है तो भी इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं आप लोग। तो इसकी डेफिनेशन को पढ़िए। सुक्रोज को तनु एच सी एल अथवा एच टू एस ओ फोर के साथ अल्कोहलिक विलयन में उबालने पर, गर्म करने पर ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज के एक एक मोल जो कि समान मात्रा में होंगे, ठीक है, प्राप्त होते हैं। तो यह विधि होगी फर्स्ट, सुक्रोज से ग्लूकोज का निर्माण, ठीक है। नेक्स्ट हम समझते हैं, यदि आप लोग इतना स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हो। दोस्तों बनाने की विधि में सेकेंड विधि का नाम हो जाएगा स्टार्च से। स्टार्च से हम क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। देखिए स्टार्च होता है अथवा हम सेलुलोज भी ले सकते हैं। अब स्टार्च होता है वो बहुत छोटी छोटी मोनोसेकेराइड इकाई से मिलकर के बना होता है। अब यहाँ पर इसका सूत्र हो जाएगा C six H ten O five. यहाँ पर होल्स एन किया हुआ है, होल्स एन की जगह पर संख्या हो सकती है, ठीक है, कितने भी।
और यहाँ पर हम एन मात्रा में एच टू ओ लेंगे। देखो यहाँ पर एन लिखा मतलब होता है बहुलक, ठीक है। तो जो आपका स्टार्च होता है वो एक बहुलीकरण का प्रोडक्ट है जो छोटी छोटी इकाई से मिलकर के बना होता है। तो इसका हम लोग क्या करेंगे, जल अपघटन करेंगे। जल अपघटन करेंगे किसी अम्ल की उपस्थिति में, जो कि हम तापमान देंगे इसके लिए तीन सौ तिरानवे केल्विन तापमान और दो से तीन वायु दाब देंगे। तो ये आपका जो सेलुलोज या स्टार्च होता है वो ग्लूकोज के दो अणु देगा। देखिए यहाँ पर हालांकि एन लिखा है तो एन की जगह दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, इस प्रकार से, ठीक है। तो एन की संख्या, एन की जगह पर आप संख्या लिख सकते हो। तो यहाँ पर फ्रक्टोज नहीं बनता है, ओनली फॉर क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है, ठीक है। अब हम समझते हैं जो C six H twelve O six है इसकी संरचना के बारे में, मतलब ग्लूकोज की संरचना। दोस्तों स्ट्रक्चर ऑफ ग्लूकोज की बात करेंगे तो ग्लूकोज की विवृत श्रृंखला यानी कि ओपन चेन होती है, ठीक है, जो कि होती है C H O C H O H wholes four. Wholes four का मतलब होगा सी एच ओ एच होंगे वो कितने होंगे, चार, और लास्ट हो जाएगा C H two O H. मैं आपको समझाता हूँ, देखिए इसके फॉर्मूला क्या था, C H O C H O H wholes four and C H two O H, ठीक है। अब इसको कैसे खोल के अगर लिखना चाहते हो तो ऐसे लिख सकते हैं, C H O C H O H C H O H C H O H C H O H, कितना हो गए चार, और last C H two O H. देखिए दोस्तों ये होता है आपका एल्डिहाइड समूह। तो ग्लूकोज के अंदर कार्बोनिल जो समूह होता है वो कौन सा होता है, एल्डिहाइड। आ रही है बात समझे। अब यहाँ पर कंफर्म नहीं है दोस्तों, ये जो चीज़ होती है ना, ये तीसरा वाला कार्बन, इसमें थोड़ा आगे जाके मैं आपको समझाऊंगा क्या होता है। हालांकि ये जो ओ एच मैंने लिखा है ये इस साइड आता है और बाकी एच होगा वो इस साइड आएगा, ठीक है। बाकी आपको मैंने समझाया कि यहाँ पर फोर का मतलब क्या होता है। तो ऐसे बीच में कितने हो जाएंगे, चार कार्बन। टोटल कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो ये इसकी ओपन चेन हो जाएगी, ठीक है। तो फिलहाल के लिए इतना याद रखिए आप लोग, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं उसका। अब दोस्तों हम समझते हैं ग्लूकोज की इस संरचना के पक्ष में निम्नलिखित प्रमाण दिए गए। मतलब अभी मैंने जस्ट आपको बताई इसकी संरचना। अब इस संरचना में कौन क्या है, मतलब कौन कितने हैं क्या है, वो हम लोग समझते हैं। जो C six H twelve O six है, जो हमारा अणुसूत्र है, इसके अंदर कौन क्या है वो हम समझते हैं, अर्थात कि संरचना की पुष्टि हम करेंगे। तो इसके लिए देखिए ध्यान से, कुछ नीचे प्रमाण दिए गए हैं। तो फर्स्ट बात तो ये है कि ग्लूकोज का अणुसूत्र क्या है, तो ग्लूकोज का अणुसूत्र है C six H twelve O six पाया जाता है, ठीक है, पाया गया है या पाया जाता है। इसके अनुसार सेकंड हो जाएगा, ग्लूकोज को एच आई के साथ में गर्म करने पर यह अपचयित होकर एन हेक्सेन देता है।
अब देखिए यहाँ पर यही संरचना आपका ग्लूकोज है। अब इस ग्लूकोज को हम एच आई की उपस्थिति में इसको हम गर्म करेंगे और एच आई की उपस्थिति में जैसे हम गर्म करेंगे तो इसका अपचयन होगा और अपचयन में क्या करेंगे, ऑक्सीजन को बाहर निकाल देंगे और हाइड्रोजन को जोड़ देंगे। तो मैंने आपको जस्ट बताया अभी कितने कार्बन है, छः कार्बन है। तो छः छः कार्बन के साथ में हाइड्रोजन जोड़ देंगे तो हमको एक नॉर्मल हेक्सेन की संरचना मिल जाएगी, जो कि इससे क्या सिद्ध होता है, इससे दोस्तों सिद्ध होता है कि इसमें सभी छः कार्बन परमाणु सीधी श्रृंखला में होते हैं। मतलब जो ग्लूकोज होता है इसकी छः के छः कार्बन होते हैं सीधी श्रृंखला में होते हैं, ये इससे प्रमाण निकलता है, ये सिद्ध होता है। ठीक है, तो आपको ये पहली बात तो समझ में आ चुकी होगी। सेकंड समझते हैं, देखिए ग्लूकोज हाइड्रोक्सिल एमिन जो कि N H two O H, ये ग्लूकोज है आपका, ये आपका हो जाएगा hydroxyl amine N H two O H, इसके साथ में रिएक्शन करता है तो ये देता है दोस्तों ग्लूकोज ऑक्सिम। क्या देता है, ग्लूकोज ऑक्सिम। अब ये कैसे होता है तो देखिए इसमें आपको क्या होगा, इसमें ये जो आपका O होता है ये O N H two के साथ में जो एच टू है उसके साथ में मिलकर के जल का अणु बाहर निकल जाएगा। मतलब कि एच टू में से दो हाइड्रोजन और सी एच ओ में से ऑक्सीजन जल का अणु बाहर निकल जाएगा, बचा कौन, नाइट्रोजन और ओ एच। तो नाइट्रोजन और ओ एच जो कि नाइट्रोजन कार्बन के साथ में डबल बॉन्ड से जुड़ जाएगा। अब ऐसा कैसे होता है या क्यों हुआ ये हम इसके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, दूसरा हम क्या करते हैं, दूसरा हम ग्लूकोज की अभिक्रिया हाइड्रोजन साइनाइड से करवाते हैं, एच सी एन से करवाते हैं। और एच सी एन से करवाएंगे तो इसमें से कोई बाहर नहीं निकलेगा, सीधा आपका एच सी एन जाके जुड़ जाएगा। अब देखिए एच होगा ओ एच के साथ में ओ एच बना देगा, यहाँ पर वो कार्बन से जुड़ा होगा, और सी एन होता है सीधा अटैच हो जाएगा इस कार्बन से। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या बना, ग्लूकोज साइनोहाइड्रिन बना। अब ग्लूकोज साइनोहाइड्रिन और ग्लूकोज ऑक्सिम, इससे क्या प्रमाण निकलता है, इससे क्या सिद्ध होता है, ये हम समझते हैं। एक बार पढ़िए इसको वापस से। Glucose hydroxyl amine N H two O H के साथ अभिक्रिया करके एक ऑक्सिम देता है, ये ऑक्सिम दिया, तथा हाइड्रोजन साइनाइड एच सी एन से अभिक्रिया करके एक अणु के योग से साइनोहाइड्रिन बनाता है, मतलब कि ये ग्लूकोज साइनोहाइड्रिन देता है, ठीक है, बनाता है। इन अभिक्रियाओं से यह सिद्ध होता है कि ग्लूकोज होता है उसमें एक कार्बोनिल समूह होता है, सी डबल बॉन्ड ओ समूह उपस्थित होता है। अब इससे ये सिद्ध कैसे होता है ये आपको मैं समझाता हूँ, देखिए इधर ध्यान से। जैसे कि आपका सूत्र है दोस्तों सी एच सी एच ओ है, अब ओ को मैं यहाँ पर कर देता हूँ डबल बॉन्ड ओ ऐसे, ठीक है। तो ये हो जाएगा सी एच ओ आपका एल्डिहाइड समूह, बाकी C H O H wholes four C H two O H. इसकी अभिक्रिया मैंने करवाई थी किससे, एन एच टू ओ एच से। अब देखिए यहाँ से बंद टूटेंगे दो ऑक्सीजन, और यहाँ से ये हाइड्रोजन होता है दोस्तों एच टू, ये एच टू ओ के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। तो नाइट्रोजन से दो हाइड्रोजन जुड़े थे, मतलब नाइट्रोजन होता है उसके दो बंद टूटे, और कार्बन के साथ में ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से जुड़ा था, इसका मतलब कार्बन के भी दो बंद टूटे और नाइट्रोजन के भी दो बंद टूटे। अब आपका नाइट्रोजन होता है कार्बन से जुड़ेगा जैसे, तो कार्बन से डबल बॉन्ड के साथ ही जुड़ेगा, बाकी एच तो ये था वो आपको ऐसे लिख देना है, ठीक है, और ओ एच होता है वो ऐसे लिख देना है। तो यहाँ से क्या प्रमाण निकला, यहाँ से यही प्रमाण निकला ना कि आपका जो ग्लूकोज होता है इसके अंदर कौन सा समूह होता है, सी डबल बॉन्ड ओ समूह होता है, कार्बोनिल समूह होता है। आ रही है बात समझ में? आगे समझते हैं हम दोस्तों। यदि आप लोग इतना स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हो। आगे दोस्तों हम समझते हैं, तो आगे हम क्या करते हैं, ग्लूकोज की अभिक्रिया ब्रोमीन जल से करते हैं। हालांकि इसमें ऑक्सीकरण होता है, और ऑक्सीकरण में आपको क्या करना है, जो ऊपर सी एच ओ एल्डिहाइड समूह होता है इसमें आपको ऑक्सीजन को जोड़ देना है, किसी को बाहर नहीं निकलना है, ऑक्सीजन को जोड़ देना है। तो यहाँ पर ऊपर आ जाएगा सी डबल ओ एच समूह और इससे बन जाएगा ग्लूकोनिक अम्ल। अब इस ग्लूकोनिक अम्ल से क्या सिद्ध होगा, तो दोस्तों इससे ये सिद्ध होता है कि एल्डिहाइड से ही क्या बन सकता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल बन सकता है। तो यहाँ पर ग्लूकोज के अंदर हमको ये सिद्ध मिलता है या ये प्रमाण मिलता है दोस्तों कि इसके अंदर एल्डिहाइड समूह उपस्थित होता है कार्बोनिल समूह के रूप में, ठीक है। पढ़िए लैंग्वेज इसको। ग्लूकोज का दुर्बल ऑक्सीकारक जैसे ब्रोमीन जल से ऑक्सीकरण कराने पर ग्लूकोनिक अम्ल बनता है। इससे सिद्ध होता है कि ग्लूकोज का कार्बोनिल समूह जो होता है वो एल्डिहाइड होता है, ठीक है। आ रही बात समझ में? ओके, तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों। आगे हम समझते हैं ग्लूकोज होता है, इसकी अभिक्रिया एसिटिक एनहाइड्राइड से करवाते हैं। जैसे एसिटिक एनहाइड्राइड से अभिक्रिया करवाएंगे तो क्या होगा, तो हमको मिलेगा ग्लूकोज पेंटा एसीटेट मिलेगा। ओके, इसकी डेफिनेशन को पढ़िए। Acetic anhydride C H three C O whole twice O या फिर एसिटिल क्लोराइड लेंगे C H three C O C L, इसके द्वारा ग्लूकोज के एसिटिलीकरण से ग्लूकोज पेंटा एसीटेट प्राप्त होता है। एसिटिलीकरण की इस अभिक्रिया से यह तथ्य है कि या यह पुष्टि होती है कि ग्लूकोज में पांच क्या होते हैं, हाइड्रोक्सिल समूह यानी कि ओ एच समूह उपस्थित होते हैं। अब इससे यहाँ पर यह सिद्ध होगा दोस्तों कि जहाँ जहाँ पर आपका जो ओ एच होगा वहाँ पर आपका एसिटिल समूह जुड़ जाएगा और इससे यहाँ पर ये सिद्ध होगा कि इसके अंदर हमको कितने देखने को मिलते हैं हाइड्रोक्सिल समूह, पाँच, मतलब OH समूह जो होते हैं वो कितने देखने को मिलते हैं, पाँच। अब ये पाँच OH होंगे वो मैं आपको समझाऊंगा संरचना के अंदर अभी। तो ये पांच कारण थे या पुष्टि के प्रमाण थे जिससे हमको ग्लूकोज की संरचना थी उसके अंदर कौन सा कार्बोनिल समूह है, कौन सा कार्बोनिल समूह के अंदर जो कार्बोनिल समूह होता है उसमें कार्बन डबल बॉन्ड के साथ में जुड़ा होता है, वो आपने सीखा। इसके अलावा इसमें आपने समझा कि OH समूह कितने हैं, कितने कार्बन हैं। तो ग्लूकोज होता है इसकी संरचना में ये प्रमाण दिए गए। अब हम समझते हैं इसकी जो रियल स्ट्रक्चर जो प्रमाण दिए गए इसके हिसाब से। देखिए अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ऊपर वाले का ले सकते हो। दोस्तों ग्लूकोज जो होता है ना, इसमें जो भी हमने उपरोक्त सभी गुण पढ़े हैं उसके आधार पर फिशर एक वैज्ञानिक होता है, उसने इसकी निम्नलिखित संरचना दी। पहली बात तो कार्बन कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन है। अब इसमें पहले कार्बन होता है इसमें आपको एल्डिहाइड समूह देखने को मिलता है और आपको नीचे क्या कर देना है, सी एच टू ओ एच कर देना है। बाकी मैं आपको ट्रिक से याद करवाता हूँ। देखिए ऊपर आपको सी एच ओ कर देना है यानी कि एल्डिहाइड, और नीचे आपको यहाँ पर सी एच टू ओ एच कर देना है। बाकी तीसरे कार्बन होता है इसको छोड़कर, तीसरा कार्बन कौन सा, एक दो तीन, तीसरा कार्बन ये रहा। तीसरे कार्बन को छोड़कर बाकी जितने भी कार्बन होंगे इन दोनों के अलावा बाकी जितने भी कार्बन होंगे उसके जो राइट साइड होता है उसमें आपको OH कर देना है। राइट साइड में आपको क्या करना है, OH करना है। और तीसरे कार्बन में इसका जस्ट उल्टा करना है, लेफ्ट साइड में OH करना है और राइट साइड में H करना है। तो ये आपका बन जाएगा ग्लूकोज की संरचना। ठीक है, तो आप यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है, आप चाहते तो पढ़ सकते हो। तीसरे कार्बन जो थर्ड कार्बन होता है इसको छोड़कर सभी कार्बन के राइट साइड में OH समूह होते हैं। यहाँ पर मैंने छोड़कर भूल गया भाई, तीसरे कार्बन को छोड़कर छोड़कर सभी कार्बन के राइट साइड में OH समूह होता है। अब यहाँ पर देखना पहले कार्बन को क्या नाम दिया जाएगा, तो इसमें एल्डिहाइड है तो पहले कार्बन को कहा जाता है एल्डिहाइड कार्बन। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा ग्लूकोज की संरचना। अब इसमें खास बात दोस्तों ये है कि इसके दो बातें होंगी, एक तो इसकी चक्रीय संरचना हम बनाएंगे और दूसरी इसकी हावर्थ संरचना बनाएंगे। तो इसको हम लोग समझते हैं कि ग्लूकोज होता है इसकी चक्रीय संरचना कैसे बनाते हैं और हावर्थ संरचना कैसे बनाते हैं। दोस्तों यहाँ पर थोड़ी लैंग्वेज लिखी गई है, इसको समझिए। ग्लूकोज की चक्रीय संरचना, cyclic structure of glucose, इसमें हम समझेंगे कि ग्लूकोज होता है इसके दो क्रिस्टलीय रूप होते हैं, एक होता है अल्फा ग्लूकोज और दूसरा होता है बीटा ग्लूकोज। एक होता है अल्फा ग्लूकोज और दूसरा होता है बीटा ग्लूकोज।
जो कार्बन वन होता है, कार्बन आपका पहला होता है और कार्बन पांचवा होता है, कार्बन आपका पहला और पांचवा, उनके मध्य लिंक होता है, मतलब कि पहले कार्बन जो कि सी एच ओ वाले में और पांचवें carbon C H two O H के जस्ट ऊपर वाला कार्बन होगा उसके ओ एच समूह में, इनके मध्य क्या होगा, लिंक होगा। ये लिंक कैसे होता है मैं आपको अभी समझाऊंगा, ठीक है। बाकी दोस्तों पहले कार्बन को एनोमरी कार्बन कहते हैं, इसके अंदर नहीं चक्रीय संरचना होती है, इसके अंदर हम कहेंगे, ठीक है। अब इसको बाद में ही समझाता हूँ मैं। देखिए दोस्तों आप लोग समझिए ध्यान से, यहाँ पर आप समझना, ऊपर होता है पहले कार्बन पर एल्डिहाइड समूह, ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ और एच, बाकी one two three four five और सिक्स। सिक्स में आपको क्या करना है, सी एच टू ओ एच, एक दो तीन, तीसरे कार्बन में आपको राइट साइड में एच करना है, बाकी लेफ्ट साइड में ओ एच करना है, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। O H H O H H O H H, ठीक है, क्लियर है। अब क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों बंद टूटेगा, एक बंद, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य में बंद टूटेगा एक बंद, तो ये बंद के इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ऑक्सीजन ले लेगा, जिस पर ऑक्सीजन पर आ जाएगा माइनस चार्ज, कार्बन पर आ जाएगा प्लस चार्ज, ठीक है। पांचवा कार्बन कौन सा होगा, one two three four five, तो ये पांचवा कार्बन है, इसका OH के मध्य बंद टूटेगा, जिसमें ऑक्सीजन के ऊपर माइनस चार्ज है और H के ऊपर प्लस चार्ज आ जाएगा। ये जो H होता है ना, ये H इस ऑक्सीजन के साथ में जुड़ जाएगा और ये जो ऑक्सीजन होता है ये ऑक्सीजन दोस्तों आपका इस कार्बन के साथ में जुड़ेगा। तो फिर इसकी जो चक्रीय संरचना बनेगी वो कैसे बनेगी समझते हैं हम लोग। देखिए मैं इसको बनाता हूँ सी, ये जो आपका O होता है इसके साथ में H जुड़ा तो ये हो जाएगा OH, और OH आया है राइट साइड में, बाकी ये जो H होता है इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, बाकी वही रहेगा, कुछ नहीं करना आप लोगों को। ये जो पांचवा कार्बन होता है इसमें ऑक्सीजन बचा है, ये ऑक्सीजन इस कार्बन से लिंक करेगा, तो मतलब कुछ इस प्रकार से ऑक्सीजन आ जाएगा बीच में। अब दोस्तों ये जो OH होता है, ये OH यदि राइट साइड में है तो दोस्तों इसको कहा जाएगा अल्फा डी ग्लूकोज। इसको क्या कहा जाता है, अल्फा डी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना। यदि दोस्तों ये OH इधर आ जाएगा, मतलब कि अगर H इधर आ गया और OH इधर आ गया ऐसे, तो फिर इसको कहा जाएगा बीटा डी ग्लूकोज की चक्रीय संरचना।
आ रही ये बात समझ में आप लोगों को? अब इसको हम समझ लेते हैं। देखिए अब दोस्तों इसमें एक बात समझना ध्यान से, जो पहला कार्बन होता है इसको एनोमरी कार्बन कहते हैं। मतलब इस चक्रीय संरचना के अंदर पहला कार्बन होता है इसको कहा जाता है एनोमरी कार्बन, और अल्फा तथा बीटा, बीटा जो रूप बनेंगे उसको कहा जाता है एनोमर। मतलब ये बन गया आपका अल्फा और ये बन गया आपका बीटा, तो इन दोनों को हम क्या कहा जाता है, एनोमर कहा जाता है। ठीक है, और आपने देखा पहले कार्बन और पांचवें कार्बन के मध्य क्या हुआ है, लिंक हुआ है। ओके दोस्तों समझे ध्यान से आप लोग, जो मैंने आपको समझाए वही चीज़ है, आपको कुछ नहीं करना है। पांचवें कार्बन होता है इसमें OH होता है और H होता है, इसके मध्य बंध टूटेगा, जिसमें से H प्लस होगा वो ऑक्सीजन होता है जो कि कार्बन से डबल बॉन्ड के साथ में जुड़ा होता है, और उसके साथ में एक बॉन्ड टूट जाएगा तो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा। तो यहाँ से जो हाइड्रोजन होगा पांचवें कार्बन का OH में से, वो इसके साथ में कनेक्ट होगा, और जो बाकी ऑक्सीजन बचा हुआ है वो कार्बन से कनेक्ट होगा बीच में, तो ये बन जाएगी। अगर OH समूह राइट में है, पहले वाले कार्बन की बात करूंगा, एनोमर कार्बन की, तो फिर ये कहलाएगा अल्फा डी ग्लूकोज। यदि यही OH आपका लेफ्ट साइड में हो जाएगा और H इधर, तो फिर इसको कहा जाता है बीटा डी ग्लूकोज। अब दोस्तों इसको कहा जाता है चक्रीय संरचना या चक्रीय हेमी एसिटाइल संरचना कहते हैं। अब इन दोनों की हम बनाते हैं हावर्थ संरचना। हावर्थ संरचना क्या होती है, तो दोस्तों ये पायरन से इंस्पायर होती है, यानी कि पायरन होता है उसके जैसे ही बनाई जाती है, तो इसके आधार पर इसको बनाया गया है। पायरन होती है इसकी संरचना आप देख सकते हैं आराम से, और इस संरचना को कहा जाता है पायरोनोज संरचना। ठीक है, इसमें ऑक्सीजन होता है बीच में, तो ये ऑक्सीजन आ जाएगा। ठीक है, जैसे बीच में ऑक्सीजन होता है वैसे ऑक्सीजन आ जाएगा। बाकी आपको कोने कितने बनाना है, एक कोना, दो कोना, तीन, चार, पाँच, पाँच कोने बनाना है। पांच कोने बनाने हैं आप लोगों को। पांच कोने बनाए तो आपने के कार्बन कितने हैं, छः। तो एक कार्बन जो लास्ट वाला कार्बन होता है इसको आपको ऊपर लिख देना है। अब इसमें आपको बनाना मैं सिखाता हूँ। देखिए जो जो आपको लेफ्ट साइड में दिख रहा है उसको आपको ऊपर लिखते जाना है, और जो आपको राइट साइड में दिख रहा है इसको आपको नीचे लिखते जाना है। ठीक है, देखिए H तो H लिख दिया, H तो H लिख दिया, OH तो OH लिख दिया। यहाँ तक आपको यही करना है। फिर ये वाला कोना और ये वाली बात, इसमें आपको वही रहने देना है, मतलब कि ऊपर H कर देना है और नीचे OH कर देना है, और आपको पूरा ये जो होता है इसको क्या करना है, CH2OH लिख देना है और H लिख देना है। ठीक है, केवल आपको यहाँ पर फर्स्ट सेकंड थर्ड, थर्ड तक ही आपको समझना है, बाकी आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। देखो इसमें और इसमें दोनों में ये जो आपका फोर्थ कोना और फाइव्थ कोना, मतलब ये वाली जो चीज़ होती है इसमें कोई चेंज नहीं होगा।
ठीक है। अब दोस्तों इसका समझते हैं, देखिए ध्यान से, इसमें देखिए लेफ्ट साइड में ओ एच है तो ओ एच लिख दिया, एच है तो एच लिख दिया, ओ एच है तो ओ एच लिख दिया। फिर इस कोने का और इस कोने का सेम रखना है आपको, H O H, H C H two O H और एच ऐसे लिख देना है। जो आपको राइट साइड में दिखने को मिलता है उसको नीचे लिखना है, H H O H O H और एच एच, ठीक है। बाकी है इसका H O H C H two O H और एच। इस प्रकार से टोटल कितने कार्बन हो जाएंगे, one two three four five six, ठीक है। तो ये छः कार्बन हो जाएंगे। दोस्तों अगर आपका ओ एच राइट साइड में है, मतलब इस प्रकार से नीचे है, तो इसको कहेंगे alpha D glucopyranose. Alpha D glucose और ग्लूकोज में हम लोग पायरेनोस की संरचना, मतलब पायरन से इसको आधार पर इसको बनाए गए हैं, तो इसलिए जोड़ देंगे पीछे अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोस और बीटा डी ग्लूकोपायरेनोस, ओ एच ऊपर है तो मतलब कि लेफ्ट साइड में है तो। अब दोस्तों ये कहलाती है इसकी हावर्थ संरचना, जो कि एक हावर्थ वैज्ञानिक था उसके आधार पर इसने बनाया है, तो इसका नाम क्या रखा गया है, हावर्थ संरचना रखा गया है। तो दोस्तों ये था ग्लूकोज, जिसके अंदर हमने संरचना और इसके बारे में पढ़ा, प्रिपरेशन क्या होती है इसकी, फिर संरचना की पुष्टि की हमने प्रमाण दिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।